friends what's up आज हम बात करने वाले एक food product की और बहुत ही amazing है वो आप किसी भी segment से belong करते हो चाहे आप vegetarian हो non vegetarian हो आप fitness से related हो directly या indirectly आपको ये चीज़ बहुत पसंद आएगी plus जो लोग vegetarian है उन लोगों के लिए तो ये वर्दान है ये product मुझे आज ही Amazon के जरीए deliver हुआ है and stay tune with me सबसे इसके unboxing करते हूं और फिर इसके बारे में और भी बहुत सारी बाते करते हैं Hey, so आप लोग समझ गयोंगे मैं बात कर रहा था peanut butter की मैं ये product personally क्यों suggest करता हूं CDZ बात है क्यों क्योंकि इसमें protein fats और carbohydrates तेनों का proper combination है दूसरी चीज़ इसमें बहुत सरे vitamins पाया जाते हैं जैसे vitamin B1 जैसे thiamin B कहा जाता है biological language में या scientific language में and इसमें साथ में पाया जाता है pentatonic acid जैसे vitamin B5 कहा जाता है अब ये vitamin क्यों जरूरी है क्यों क्योंकि ये जो चीज होते हैं ये जो vitamins होते हैं बहुत सारे जो हमारे nutrition होते हैं जैसे protein हो गया काप्स हो गया उनकी synthesis में मदद करते हैं तीसरी चीज जो लोग gaining कर रहे हैं जो लोग muscle building करना चाहते हैं या जो लोग fitness 50% वो जो cells होते हैं वो fat से बने हुए होते हैं और इसमें 50% more than fat है तो ये जीज आपको बिल्कुल आपकी muscle building में help करेगा और recovery में भी बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन आपको जरूर help करेगा तीसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं जो लोग gaining कर रहे हैं वो लोग इसे कैसे ले सकते हैं आप milk लीजे उसमें दो चमच पीनट बटर डाल दीजे और साथ में आप केले ले लीजे बाकी एक दो चीज़े आप अपनी तरफ से add कर सकते हैं तो इससे क्या और vitamin B5 होने के कारण आपको skin diseases होने के chances भी बहुत कम हैं तीसरी चीज आपका heart हमेशा healthy रहेगा उसको हमेशा continuously strength मिलती रहेगी यह चीज प्रोवाइड कर दिया अब बात करते हैं precautions की कि खरीदते समय आपको किन चीजों का ध्यान रखने हैं आजकल market में इसी बहुत सारी companies आ अस्तामाल मिल रहे हैं तो हम सुचते हैं कि क्यों invest करना महेंगे चीजों पर आप बिल्कुल ऐसा कीजे हर जगह कीजे लेकिन जहां पर बात हो खाने की आप थोड़े से conscious हो जाए है क्योंकि वो चीज हमारी body के अंदर जाती है तो वो हमारी body को affect करती है तो आप बिल्कुल जहां तक हो सके pure form लीजें वो लोग क्या करते हैं कि इसमें hydrogenated oil मिलाते हैं जो की saturated fat का एक form होता है और हमारे heart के लिए वो बिल्कुल सही नहीं है तो आप देखें कि कहीं इसमें hydrogenated oil तो नहीं मिला है दूसरी चीज अगर आप चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा nutrition गेन कर पाएं इस चीज से तो आप बिना sugar added किया हुआ peanut butter ही ले तो यह थी कुछ खास information about peanut butter आपको कैसा लगा अगर यह वीडियो आपको informative लगते हैं तो like, share, subscribe आपकी मर्जी है Thank you so much, this is Saurabh, Oven out